सो इस टॉपिक के अंदर जैसा कि हमने फाइव मरला प्लान जब हम बना रहे थे तो हमने उसी प्लान का कैड थ्री डी और 3DS MAX किया था। सेम वे में हम अब क्या करने जा रहे हैं कि इसी प्लान का जिसके अंदर हम वर्क करने जा रहे थे इसको लेके जाएंगे 3DS MAX के अंदर। दो तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं इस सारी दोबारा एक जो है वो क्विकली काम करने के। 3DS MAX में भी वो जो काम शायद उस वक्त हमने दस lectures में किया था, अब हम ट्राई करेंगे कि उसको समराइज़ करके तीन से चार टॉपिक्स में एक समराइज़ करके कंक्लूड कर दें और शायद विद बेटर एक्यूरेसी, उससे बेटर प्रिसीजन और एक बेटर लुक के साथ। पर ऑब्जेक्टिव नंबर वन यही है कि आपकी प्रैक्टिस इंश्योर्ड हो जाएगी 3DS MAX के अंदर भी। सो so, जैसा कि हमें आइडिया है कि 3DS MAX में जब हम कोई चीज़ लेके जाते हैं और हमने उसे एक्सट्रूड करना होता है, अच्छा 3DS MAX भी कहते हैं, 3D MAX भी कहते हैं। नॉर्मली आपने कभी कंफ्यूज नहीं होना, मार्केट में दोनों टर्म्स चलती हैं। 3D नॉर्मली आप किसी से हम सुनेंगे तो जी आपको 3D MAX आता है, तो 3D MAX या 3DS MAX दोनों टर्म्स जो है हम पैरेलल इस्तेमाल करते रहेंगे। अब हमने बात हो रही थी कि जब भी किसी चीज़ को 3DS MAX में लेकर जाना है तो उसके लिए उसका प्री रिक्विजिट हमें पहले पता है कि बाउंड्री बननी होनी लाजमी है। अगर हमारी बाउंड्री बनी हुई नहीं होगी तो वहाँ पे प्रॉब्लम्स आएंगे और वो बाउंड्री नहीं होगी, क्लोज्ड ऑब्जेक्ट नहीं होगा तो वो एक्सट्रूड नहीं होगा। तो एक्सट्रूड हाइट को डेफिनेटली हमने कहते हैं, हमने ऑलरेडी की भी है। तो सबसे पहला हम अभी भी यही काम करेंगे कि जो हमारा प्लान है मौजूद है जिसमें हमने वर्क किया है, इसी की कॉपी कर लेंगे साथ हम, या इसको हम किसी और ड्राइंग में भी जाके पेस्ट कर दो, डिपेंड करता है हम क्या करना चाह रहे हैं। और फिर हम इसी प्लान को जो है हम कोशिश करते हैं इसको कॉपी करके एक नई ड्राइंग में लेके जाएंगे, ड्राइंग फाइल में। फिर उस फाइल के अंदर हम क्विकली चेंजेस करते हैं जो हमने मैंडेटरी चेंजेस हैं, और फिर इस फाइल को हम लेकर जाएंगे इन 3DS MAX. सो अब क्योंकि हमारे पास डोर्स की लेयर है, विंडोज़ की लेयर्स हैं, लेयर्स को हम ऑफ भी कर सकते हैं नंबर वन, ताकि ऑफ करेंगे तो वो वैसे गायब हो जाएंगे, या हम चाहें तो हम क्विकली इनको डिलीट, ब्लॉक्स हैं बने हुए, डिलीट कर सकते हैं। सो डिलीशन, डिलीट की ऑप्शन भी हमारे पास है, and we are having the options of turning the windows and doors off as well. दूसरा हमारे पास ऑप्शन क्या होता है, हो सकता है कि हम बाज़ दफ़ा डोर्स और विंडो की स्पेस न भी हो हमारे पास, पूरी दीवार मौजूद हो, तो 3DS MAX के अंदर वो ऑप्शन भी है कि हम उस पूरी दीवार में से डोर और विंडो की स्पेस खुद से कट कर सकते हैं, यानी डोर्स और विंडो की स्पेसेस को खुद निकाल भी सकते हैं। सो दोनों तरह से आ, हमने प्रीवियस जो जब विंडोज़ की प्लेस निकाली थी 3DS MAX में, तो हमने दोनों तरीके देखे थे कि अगर एक दीवार में से निकालनी है हमने खुद वो कैसे निकालते हैं, और अगर स्पेस मौजूद है जस्ट ब्रिज करना है और दरमियान में विंडो लगानी है तो वो कैसे लगाते हैं। सो बढ़ते हैं हम अपनी ड्राइंग की तरफ ताकि हम उसके अंदर जो मैंडेटरी चेंजेस हैं वो करें और फिर हम जाके वर्क करें इन 3DS MAX.
सो ये हमारे पास हमारी ड्राइंग फाइल है जिसमें हम काम करते आ रहे हैं। तो हम कोशिश ये करते हैं कि इसको जो है यहाँ से कंट्रोल सी कर लेते हैं और कंट्रोल एन एक नई ड्राइंग फाइल एंटर और इसमें कंट्रोल वी कर लेते हैं और हम इसको किसी भी अप्रोप्रिएट प्लेस पे प्लेस कर देते हैं और यहाँ से हम ग्रिड को ऑफ कर लेते हैं। सो ये हमारे पास जो है हमने अभी जिस प्लान पे वर्क किया है, अब ये हमारे पास वो लाइंस भी आ रही हैं जिसको हमने डी एंटर करके देख भी लिया था कि अगर हमने इन लाइंस को यहाँ से एक्स्ट्रा लाइंस को रिमूव करना हो तो भी हमने सो, ये प्लान मौजूद है। अब हम बड़ी इंपॉर्टेंट एक जो है कमांड जिसको हम एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं एंड दैट इज़ ये हमारे पास डायमेंशंस भी आ रही हैं। सो, अब करेंगे क्या हम कि हमने लेकर जाना है इस सारे काम को। यूनिट्स हम चलें इंश्योर कर लेते हैं कि यहाँ से आर्किटेक्चरल ही सेट हों और प्रिसीजन। अब हमने इस फाइल को लेकर जाना है 3DS MAX में। तो डोर्स की विंडोज़ की कोई ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे ऑलरेडी जो है ये ऑप्शन मौजूद हैं, हम इनको वहाँ पे जाके प्लेस करेंगे। तो हमने स्पेसेस पहले तो निकाल देनी है और फिर हमने बाउंड्री बना देनी है जो रिमेनिंग ऑब्जेक्ट। अब हम बड़ी इंपॉर्टेंट कमांड जो है वो करने जा रहे हैं। ये जैसे कि हम इसको यहाँ से आपने भी नोट कर लेना है, ये हम डिलीट कर लेते हैं। सपोज़ हम ये डोर को मैंने डिलीट करना हो, अब इसके दो ऑप्शन हैं। एक ऑप्शन ये है कि मैं इसको सेलेक्ट करूँ, फिर इसको करूँ, फिर इसको करूँ, फिर वन बाय वन। अब तो ये चंद डोर हैं, हो सकता है हम बहुत बड़ी ड्राइंग पे कभी काम कर रहे हों और वहाँ पे ऑप्शंस बहुत ज़्यादा हों, तो वहाँ पे जो कमांड हम एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं, this is very very much important command and that is select similar. कि अगर मैंने एक डोर सेलेक्ट किया है like this one, right click करके, और अगर मैं चाहता हूँ कि इस तरह के और जो जो ऑब्जेक्ट इस ड्राइंग में मौजूद हैं वो सिलेक्ट हो जाएं, तो आप नोट करें तो जितने डोर्स हैं वो ऑटोमेटिक, इवन वो जो हमारा डोर बाहर से हम लेकर आए थे वो वाला भी सिलेक्ट हो गया। ये सिलेक्ट नहीं हुआ क्योंकि ये डबल पैनल है, इसको सिलेक्ट करके हम इसको सिलेक्ट सिमिलर में लेकर आ सकते हैं। सो सिलेक्ट सिमिलर की कमांड जो है ये इंतहाई इंपॉर्टेंट कमांड है और ये टेक अवे भी है इस इस टॉपिक से आपके लिए कि इस कमांड को आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं जब आपने आ, एक तरह के ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई ऑपरेशन अप्लाई करना है तो instead of selecting a single single one by one object, अगर आप वाई नॉट कि आप एक को सिलेक्ट करके सिलेक्ट सिमिलर की कमांड लगा के तो वो आपके ऑटोमेटिकली जो है वो सिलेक्शन हो जाएगी। तो ये हमारे पास सिलेक्ट सिमिलर की कमांड है। दोबारा हम इसको लगा लेते हैं, इसको सिलेक्ट किया और सिलेक्ट सिमिलर, तो ये हमारे पास सिलेक्ट सिमिलर है और डिलीट कर देते हैं। तो आप नोट करें तो जो डोर्स हैं वो डिलीट हो गए हैं। ये हमारे पास हम एडिशनल हैं, इसको हम खुद से डिलीट कर लेते हैं, इसको भी हम फिलहाल डिलीट कर देते हैं। नंबर वन एक चीज़ डिलीट हो गई। अब आ जाते हैं विंडोज़। विंडोज़ में भी हम एग्जैक्टली और सेम तरीके कार अप्लाई करेंगे। सिलेक्ट सिमिलर सेलेक्ट किया और हम आते हैं यहाँ से सिलेक्ट सिमिलर में और आप देखें तो सारी विंडोज़ जो हैं have been selected and that's it.
ये तो हमारे पास दो चीज़ चीज़ें करना हो गई इंश्योर्ड। नंबर थ्री, तो ये हमारे पास ड्रेस का था ये, क्योंकि अब इसका सिलेक्ट सिमिलर तो और कोई नहीं हो सकता, अगर हम लाइंस को करेंगे तो सारी लाइन सेलेक्ट करेगा, इसको हम खुद से डिलीट कर लेते हैं। सो ये फ़िलहाल डिलीट हो गया। अब हमारे पास टेक्स्ट है तो टेक्स्ट भी सेम मैनर सिमिलर फैशन में select similar and deletion. So और ये हमारे पास लास्ट हैं ऑप्शंस, इसको भी हम सिलेक्ट सिमिलर, तो ये जो हमने डायमेंशंस लिखी थी ये भी अब सारी सिलेक्ट हो गई हैं। सो हमारी ड्राइंग जो है वो वापस हम बैक टू ओरिजिनल जहाँ से हमने स्टार्ट किया था वहाँ गए। अब अगर हम आगे जा रहे हैं तो क्योंकि वहाँ पे एक्सट्रूड करनी है हमने, तो ज़रूरी नहीं कि ये भी हमारे पास, ये हम फंक्शनैलिटी के लिए क्योंकि कर रहे थे तो ये भी हम फ़िलहाल यहाँ से उड़ा देते हैं। इसी तरह स्टेयर्स को भी हम यहाँ से उड़ा सकते हैं, हम जाके अपनी नई स्टेयर्स प्लेस कर सकते हैं वहाँ पे। सो ये एक थोड़ा सा हमारा जो है ड्राइंग। अब यहाँ पे बड़ा क्रिटिकल और इंपॉर्टेंट चीज़ समझने वाली जो है, अंडरस्टैंड करने वाली है, दैट इज़ अब हमारे पास एक्चुअल जो हमारी बिल्डिंग लाइन है वो ये वाली है, जहाँ से हमारी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो रही है। ये है, फिर ये है, फिर ये जा रही है, फिर ये जा रही है और फिर ये जा रही है। तो अब इंस्टेड ऑफ, क्योंकि ये जो दीवार है इसको तो अभी हमने फ़िलहाल नहीं वहाँ खड़ा कर रहे हैं और हमारे पास कैड थ्री डी में ऑप्शंस हैं कि हम खुद से वहाँ पे एक सिंगल लाइन की दीवार लगा सकते हैं। तो फ़िलहाल जो हम काम करने जा रहे हैं इसको हम कर लेते हैं एक्सटेंड, जहाँ पे हमारा बिल्ट इन, यानी आपने समझना ये है कि ये वो ये मैं यहाँ वहाँ वहाँ लाइंस लगा रहा हूँ जो हमारा बिल्ट इन पोर्शन है जिसमें हमने वर्क करना है। ये हमारा हो गया। अब अगर हम चाहें तो यहाँ पे और इसी तरह इधर भी देख लेते हैं हम, ये लाइन शायद सेपरेट हैं। So even if we want तो हम ये वाला एरिया जो है फ़िलहाल डिलीट कर सकते हैं और even we can delete this one as well and trim कर लें तो ये वाला एरिया भी और इधर वाला भी। सो, फ़िलहाल अगर हम नोट करें तो ये हमारे पास एक्चुअल जो एरिया है जिसके अंदर हमारी कंस्ट्रक्शन है वो ये वाला एरिया है। और अब बाद में जब हम चाहेंगे, अगर हम वहाँ चाहें तो हमारे पास वॉल की ऑप्शन वहाँ पे भी मौजूद है, लाइन लगा के हम एक्सट्रूड कर सकते हैं। सो हम इस वॉल को इंश्योर कर सकते हैं। चलो फिलहाल हम इसी पे वर्क करते हैं। अब हमने all we need to do is boundaries बना लेनी है, क्योंकि हर वो चीज़ वहाँ एक्सट्रूड होगी जिसकी बाउंड्री होगी। तो इसकी एक और चीज़ जो मैंने आपको पहले भी बताई थी, कोशिश ये करनी है हमने कि हम ज़्यादा जगह जो है वो जितने हमारे पोर्शन सेगमेंट्स ज़्यादा होंगे उतना हमारे लिए वहाँ पे एक्सट्रूड करने के बाद अगर कुछ चेंजेस करनी है तो वो आसानी होगी। अब ये देखें अगर ये बाउंड्री बनाएं तो ये सारी बहुत बड़ा बन जाएगा। सो इस इधर से, और अगर मैं इसको इधर से भी इंश्योर कर लेता हूँ तो इसको हम ट्रिम कर लें तो ये हमारे पास एक जो है वो ऑप्शंस मौजूद हैं। इसी तरह ये छोटी बाउंड्री है, ठीक है, दिस इज़ फाइन. ये बहुत बड़ी बाउंड्री बन रही है, सो इसको जो है हम एक्सटेंड कर लेते हैं और इसी तरह हम इसको भी एक्सटेंड कर लेते हैं, ठीक है, दिस इज़ फाइन. और इसी तरह हम इसको भी एक्सटेंड कर लेते हैं। सो अब आई होप कि हमारे पास रीज़नेबल बाउंड्रीज़ जो हैं वो बनेगी। नाउ बी ओ कमांड है हमारे पास बाउंड्री की, पिक पॉइंट्स हम करते जाते हैं और एक हमारे पास बाउंड्री है, दो हैं, और हर वो चीज़ सेलेक्ट होगी जो स्क्रीन के अंदर मौजूद होगी। अभी स्क्रीन के अगर बाहर हम कुछ भी रखेंगे so that won't be selected. So यहाँ पे जो है वो ये आ, ये हो गया हमारे पास ये वाला पोर्शन, या हमने शायद बाहर कहीं क्लिक की है, इसको हम बाद में देख लेते हैं। इसी तरह हमारे पास ये वाला पोर्शन है जिसके पोर्शन के भी कहीं बाहर क्लिक होगी तो वो या डुप्लीकेट ये वाला हो गया। और ये हमारे पास इस तरह ये पैशियो का था हमारे पास, this one and this one and this one, this one and this one. So इसको हम बाद में चलें देख लेते हैं। सो आई होप कि हम अगर थोड़ा सा इसको जूम इन करें तो हम I guess we are done with boundaries, सारी बाउंड्रीज सेलेक्ट हो चुकी हैं। एंटर। सो अब हम एक दफ़ा हम कर्सर को मूव करके इंश्योर भी कर लेते हैं ताकि हमारी ये सारी बाउंड्रीज जो हैं वो बन चुकी हैं। सो ये हमारे पास बाउंड्री है, okay this is fine. So I hope we are done with boundaries. अब हमने इस फाइल को यहाँ से सेव एज कर लेते हैं और इसको जो है हम uh, फ़िलहाल अपने डेस्कटॉप पे कभी भी नहीं रखना या आपसे पहले तो हम भी चलें uh, यहाँ पे डी ड्राइव में इसको AutoCAD में और कैड के अंदर ड्राइंग्स के अंदर जो है वो AutoCAD और ड्राइंग्स के अंदर जो है वो AutoCAD थ्री डी के नाम से जो है वो प्लेस कर लेते हैं। इसको यहाँ से सेव कर लेते हैं। सो ये हमारे पास फाइल जो है वो सेव हो चुकी है और अब हम इसको डेफिनेटली 3DS MAX की तरफ जो है वो लेकर जाते हैं। सो ये हमारे पास 3DS MAX है जिसके अंदर हमने ऑलरेडी कर चुके हैं, हमने इंट्रो भी इसका देखा था, वहाँ से जाके दोबारा if you go back to the same lecture तो आप देख सकते हैं कि हमने सो हमारे पास व्यू पोर्ट्स हैं। सो आल्ट डब्ल्यू प्रेस करके हम इसको देख सकते हैं। सो हम यहाँ से इंपोर्ट में चले जाते हैं, इंपोर्ट में जाएंगे तो ये ऑलरेडी मैंने एक्सेस की हुई है। डी ड्राइव के अंदर जो है वो फाइल मेरी मौजूद थी, उसके अंदर AutoCAD ड्राइंग्स और ड्राइंग में AutoCAD थ्री डी के नाम से फ़ाइल थी। इसके अंदर आप यू कैन इवन रीड के एक्सट्रूड और ये सारी चीज़ें, यस। सो ये हमारे पास जो है वो डिफरेंट व्यूज़ के अंदर फाइल आ चुकी है। सो ये फाइल आने के बाद आप नोट करें तो ये मैं सेलेक्ट करता हूँ अगर, तो फाइल जो है यहाँ पे मौजूद है और even I I can move the this one along X axis, along Y axis, along Z axis. यही डिफरेंस होता है एक्चुअली जब हम थ्री डी के अंदर जाते हैं। So all we need to do is अब हम इसको एक्सट्रूड कर लेते हैं। एक्सट्रूड करने से पहले जो है हम इस पर राइट क्लिक करते हैं और इसको कन्वर्ट टू एडिटेबल पोली कर लेते हैं। अब जैसे ही एडिटेबल पोली में इसको हम कन्वर्ट करते हैं तो हम देखेंगे कि हमारे पास ऑप्शंस आ चुकी हैं। Again will will select this one और will convert this one to editable poly. So जैसे ही हम एडिटेबल पोली में क्लिक करते हैं तो आप देखें तो ये सॉलिड हो जाती है, फिल्ड हो जाती है। It means now this has been converted into a polygon. तो ये डिफरेंस है एडिटेबल पोली से पहले और बाद में। सो जो मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ और बहुत इंपॉर्टेंट कमांड है 3DS MAX के अंदर एडिटेबल पोली की। सिंपली आपने सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद all you need to do is to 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 click on editable poly.
अब जैसे आप एडिटेबल पोली पे क्लिक करते हैं सो ख़ुद ब खुद सॉलिड ये आप दो नोट करें जो है वो वॉल्स आपको नज़र आएंगी और इसके साथ ये हमारे पास सिलेक्शन की ऑप्शंस जो हैं वो हाईलाइट हो जाती हैं, जिसमें we are having option of vertex, then edge, then border, then polygon. तो क्योंकि ये हमारी पॉलीगॉन है, अंडरस्टूड है, ये पॉलीगॉन्स ही हैं और हमने बाउंड्री बना के लिए हैं। अगर ये आगे हम वर्टेक्स पे जब काम करते हैं तो ये वर्टेक्स आप नोट करें, जैसे ही मैंने वर्टेक्स पे क्लिक किया सारे वर्टेक्स उसके सिलेक्ट हो गए हैं। फिर इसके बाद एजेस हैं, जैसे एज पे क्लिक करें आप, एजेस आप नोट करें हाईलाइट नज़र आ रहे हैं। इसके बाद जैसे ही आप बॉर्डर पे क्लिक करें तो बॉर्डर है और लास्ट में पॉलीगॉन। तो हम पॉलीगॉन की तरफ आते हैं और इसमें से हम फॉर एग्जांपल ये एक सेलेक्ट करते हैं तो आप नोट करें तो this polygon has been selected. So all we need to do is control A कर लेते हैं। सो जैसे ही कंट्रोल ए किया तो सारी पॉलीगॉन्स जो हैं वो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो गई हैं। अब इसी टूल के अंदर, इसी सिलेक्शन टूल में आप देखें तो ऑप्शन मौजूद है एक्सट्रूड की। सो हम यहाँ पे एक्सट्रूड के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वो अभी बता रहा है कि this is zero feet and ten inches. So we can make it to for example ten feet कर लेते हैं हम, क्योंकि हमने एक नॉर्मल किसी भी घर की जब हाइट की बात करते हैं that is ten feet. So ten feet आप नोट करें तो मैंने इसको हाइट दी है अभी, तो ये टेन फीट हाइट के ऊपर जो है वो प्लेस हो चुका है और ग्रिड को यहाँ से जी आपने प्रेस किया, ऑफ कर दिया। अब ये वॉल्स हमारी एक्सट्रूड हो चुकी हैं, खड़ी हो गई हैं दीवारें। अब ये करें देखें तो ये हमारा घर का जो है वो प्लान था, ये हमारा ड्राइंग रूम था, लिविंग एरिया है, पैशियो का कॉन्सेप्ट था। यहाँ पे जो है हमने दिया था master bedroom, bedroom, dress. So और ये हमारे अगर हम चाहें तो बाद में इस बाउंड्री वॉल को कंप्लीट भी कर लेंगे। अब वेरी क्विकली इसी टॉपिक के अंदर एसोसिएटेड हम जो है वो मटेरियल भी, क्योंकि बाज़ औक़ात आप अगर आप बाहर क्लिक करें तो ये बिल्कुल ब्लैक हो जाता है और आल्दो मटेरियल तो हम most of the time end पे भी जाके अप्लाई कर रहे होते हैं, बट क्योंकि अभी ये ब्लैक में वर्क करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा, सो हम सिलेक्ट करके कंट्रोल ए कर लेते हैं और एम एंटर। सो जैसे ही हम एम एंटर करेंगे सो मटेरियल की जो है वो टैब हमारे सामने ओपन हो जाएगी, जिसमें स्लेट मटेरियल एडिटर की ऑप्शन मौजूद है। अब सबसे नीचे आए अगर तो ये ऑप्शन आया, इसमें बहुत सारी चीज़ें मौजूद हैं। इसके सबसे नीचे में सैम्पल स्लॉट्स बने हुए हैं, यानी अगर हम चाहें तो हम यहाँ से भी बिट मैप से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, बट इफ़ वी वांट तो we can even use these sample slots as well. So हम पहला सैम्पल स्लॉट ही इस्तेमाल कर लेते हैं, उस पर डबल क्लिक करें तो ये डिफ्यूज़ कलर में हमें लेके जाता है और ये हमारे पास डिफ्यूज़ की ऑप्शन है, बिट मैप, और यहाँ पे हमारे पास सैम्पल इमेजेस भी मौजूद हैं। You can even use these sample images, but हमारे पास जो है वो ऑप्शन है सैम्पल इमेज से हट कर मज़ीद हम दिस पीसी और यहाँ पे अगर डी ड्राइव में जाते हैं सो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि कैड के अंदर मटेरियल्स के नाम से मैंने ऑलरेडी खुद मटेरियल भी रखवाए हुए हैं। सो फॉर एग्जांपल हम ब्रिक्स को अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो you can you can even see ये हमारे पास ब्रिक्स की टाइप्स भी मौजूद हैं। हम इसे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हमारे पास है असाइन मटेरियल टू सिलेक्शन, हम इसको असाइन कर देते हैं और then show shaded material in view port, तो ये हम नोट करें तो ये जो है वो शो हो चुके हैं। अभी इसके बाद हम आगे जाके देखेंगे और कमांड्स मौजूद हैं। अभी भी आप देखें तो ब्रिक्स उस तरह की नज़र नहीं आ रही, तो हमारे पास फर्दर यू वी डब्ल्यू मैप और आगे एसोसिएटेड कमांड्स को हम जब अप्लाई करेंगे, सो दिस इज़ हाउ कि हम किस तरह एक प्लान को जो कैड के अंदर बनाया है उसको वर्क करते हैं और लेकर आते हैं 3DS MAX के अंदर, उसको एक्सट्रूड करते हैं और मटेरियल अप्लाई करते हैं। अभी हम आने वाले टॉपिक्स में प्लेन भी लगाएंगे इसके नीचे ताकि एक फ्लोर का कॉन्सेप्ट नज़र आ रहा हो। बैकग्राउंड भी अप्लाई करेंगे, trees definitely, windows, doors, roof, उसकी फर्दर प्लेसमेंट। सो ये हम जो है वो आने वाले टॉपिक के अंदर देखेंगे। सो इस टॉपिक के अंदर हमने देखा कि किस तरह हमने अपनी ड्राइंग को जो है वो आ, आ, सबसे पहले इस काबिल बनाया है कि वो थ्री डी में आ सके। इट मीन्स कि हमने बाउंड्रीज़ बनाई हैं, बाउंड्रीज़ बनाने के बाद थ्री डी में जिस सिंपल हमने इंपोर्ट किया, इंपोर्ट के बाद एक्सट्रूड और मटीरियल अप्लाई किया है। सो आने वाले टॉपिक्स के अंदर डेफिनेटली हमारे लिए बड़ा इंटरेस्टिंग होता जाएगा जब हम फर्दर एलिमेंट्स इसके अंदर ऐड करेंगे, इसकी लुक बेहतर होगी और देन डेफिनेटली हम फाइनल जो है वो प्रोसीड करेंगे टुवर्ड्स रेंडरिंग।